Good morning, good morning sir. तो भाई चले आगे। हाँ सर, और हमने अब हमारी टाइम वैल्यू ऑफ मनी कर चुके हैं हम लोग सर। दूसरा उसके बाद टाइम वैल्यू ऑफ मनी के बाद मैंने क्या क्या करवाया था, एनपीवी, एनपीवी वो भी कर लिया सब। तीसरा और जो सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है टॉपिक है, मतलब पांच टॉपिक हमारे ऑलरेडी हो गए हैं और अब कर रहे हैं हम टॉपिक नंबर सिक्स और बात करेंगे normal distribution table. Normal distribution table, और इस टेबल का यूज होने वाला है, जेड टेबल बोला करते थे। और किन कौन लोग एक्सपर्ट हो गए जिन्होंने ग्रुप टू में कॉस्टिंग की क्लास अगर कर चुके हैं तो वो इसमें एक्सपर्ट है, उनको क्लास देखने की ज़रूरत ही नहीं है वाली। पर जिन्होंने ग्रुप टू की क्लास नहीं किया बेटे तो उनको ये समझना पड़ेगा, इसकी ज़रूरत मुझे टोटल मिलाकर दो टॉपिक में पड़ेगी। और कौन-कौन से दो टॉपिक में इसकी ज़रूरत पड़ेगी, एक तो पड़ेगी risk management, value at risk, उसमें इस टेबल की ज़रूरत पड़ेगी। और दूसरा जो है इसके अलावा डेरिवेटिव में ज़रूरत पड़ेगी। जब मैं एक मॉडल पढ़ाऊंगा बीएसएम, अभी आपको समझ में आएगा नहीं बीएसएम। तो सर ये क्या है एक्चुअल में, मैं बहुत ज़्यादा इसमें भी डिटेल में डिस्कशन नहीं कर सकता, पर आपको आइडिया दे सकता हूँ, थोड़ा बहुत आइडिया। हाँ सर ठीक है, बताइए ना। मान लो एक, एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, लिखवाऊंगा कुछ नहीं, लिखने वाली कोई बात नहीं इस पे। शॉर्ट नोट और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल ऐसा तो आने से ना आने से रहा। तो अब सुनो, मान लो जी ऐसा मान के चल रहा हूँ कि हमारा जो शहर है इसकी जितनी भी पॉपुलेशन है, हम ये पता करना चाहते हैं कि लोगों के पास पैसा कितना है, वेल्थ कितनी है। और हम रिसर्च कर रहे हैं और हम लोगों के पास जा रहे हैं और हम पूछते हैं आपकी प्रॉपर्टी कितनी, आपकी वेल्थ कितनी है, पूछ रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग मिले जिनके पास प्रॉपर्टी के नाम से कुछ भी नहीं है, हज़ार रुपए, दस हज़ार रुपए। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कर्जे में चल रहे हैं, माइनस में उनकी वेल्थ, बताओ माइनस में वेल्थ। अच्छा सर, हाँ भाई लोन है जमाने भर का। कुछ लोग मध्यम वर्गीय भी मिले, किसी की वेल्थ, किसी के पास दस लाख की प्रॉपर्टी है अभी, किसी के पास पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी है। पर कुछ ऐसे भी लोग मिले जिनके पास करोड़ों रुपए, बहुत सारा पैसा। अच्छा सर, it means इस शहर में हर टाइप के लोग हैं। एक ऐसे भी लोग हैं जिनके पास पैसा है ही नहीं, अच्छा, एक ऐसे भी लोग हैं जिनके पास बड़ा सारा पैसा। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल किस काम आती है? प्रोबेबिलिटी निकालने के काम आता है, प्रोबेबिलिटी निकालने के काम। अब मैं आपको इसको समझाने की कोशिश करूंगा, आराम से सुनना, जल्दबाजी करोगे तो दिक्कत होगी। क्या कभी आपने ऐसा कर्व देखा है क्या? सर कैसा? ये वाला कर्व देखा है क्या? आ, सर देखा तो है पर कभी समझने की कोशिश नहीं किया कि क्या है। समझो, अब मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा। और ये जो है अब मैं पता कर रहा हूँ यहाँ क्या होता है बेटे, ये हो गया, इधर हो गया फिफ्टी परसेंट, इधर हो गया फिफ्टी परसेंट, और ये एक लाइन है। सर किस चीज़ की लाइन है? बस इस लाइन को फोकस करना। ये लाइन जो है, ये अगर मैं कहूँ यहाँ, ये लाइन है फिफ्टी परसेंट इधर है, फिफ्टी परसेंट इधर है। वेल्थ का एक वेल्थ, वेल्थ पैसा, प्रॉपर्टी इधर से स्टार्ट हुई है। जो कर्जे में है उनकी वेल्थ माइनस माइनस, फिर थोड़ा सा प्लस हुआ दो हज़ार, किसी के पास चार हज़ार, किसी के पास दस हज़ार, किसी के पास पंद्रह हज़ार, किसी के पास बीस हज़ार, किसी के पास दो लाख रुपए की प्रॉपर्टी। किस, मैं ये बस ये पूरे शहर का डाटा इसमें लिखना चाहता हूँ, पूरे सिटी का डेटा। मैंने सबसे पहले क्या किया, मैंने सबसे पहले क्या किया, जितनी भी वेल्थ है, जितनी भी वेल्थ है, जितने भी पर्सन है, सबकी सबके जितना भी पैसा है, प्रॉपर्टी, उन सबको टोटल करके डिवाइड किया। मतलब मैंने एवरेज निकाला, एवरेज, एवरेज वेल्थ। और एवरेज वेल्थ जो निकला, एवरेज को मालूम है क्या बोला जाता है? सर एवरेज को हम एक्स बार बोलते हैं, यस, पर एवरेज का और एक नाम है, और एवरेज का और एक नाम है जिसको हम बोलते हैं म्यू। और म्यू कितना निकला? दस लाख। मतलब एवरेज वेल्थ कितनी निकली? दस लाख। इसका मतलब समझ रहा है एवरेज दस लाख की सर ज्यादातर लोग यहां दस लाख के आसपास है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ऐसे लोग नहीं हैं कि जिसकी वेल्थ दो करोड़ से, वैसे भी लोग हैं जिसकी वेल्थ सौ करोड़ से ऊपर है, ऐसे भी लोग हैं, ऐसे भी लोग हैं जो कर्जे में डूबे हुए, माइनस में वेल्थ है, ऐसे भी लोग हैं। लेकिन ज्यादातर लोग ऐसे लोग हैं जिनके दस लाख रुपए के आसपास वेल्थ होगा, तभी एवरेज कितना आया? दस लाख। मैं ये बोल सकता हूं कि दस लाख से कम वाले लोग भी हैं यहां, दस लाख से ज्यादा वाले भी है, पर सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा दस लाख रुपए वाले वेल्थ। It means मैंने कहा एवरेज, एवरेज वेल्थ कितना रुपए है? दस लाख रुपए। सबसे ज्यादा एरिया this is ये।
ठीक है सर, ये मान लो ये एवरेज है, सबसे ज़्यादा देखो यहाँ टॉप लेवल पे दिख रहा। ठीक है सर, सर कर, करना क्या चाहते हो? अभी थोड़ा सा इंतजार, पेशेंस रखना पड़ेगा सर। मैं समझा रहा हूँ कि मैं क्या करना चाहता हूँ, एक बार समझ में आ जाएगा यार, एक टेबल में मजा आने लगेगा। ठीक है, ठीक है, 10 लाख। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी वेल्थ 10 लाख से ज़्यादा है, ज़्यादा। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी वेल्थ 10 लाख से कम। फिर मैंने क्या किया, मतलब सर ऐसे भी, मतलब यहाँ क्या हो सकता है कि वेल्थ माइनस में भी हो सकता है। यस, माइनस क्या हो सकता है, अगर मैं बोलूं कि वेल्थ ऐसे भी हो सकता है माइनस इन्फिनिटी, और इधर क्या हो सकता है सर, अनलिमिटेड वेल्थ। यस, पर वैसे पॉसिबल नहीं, पर मान के चलो ऐसे भी लोग हैं जिनके पास पैसे ही पैसा है, वो इस तरफ आ जाएगी। फटाफट से जवाब दो, एवरेज वेल्थ कितना है, 10 लाख। इसमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं, अलग-अलग लोग हैं, मैं कहता हूँ कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी वेल्थ माइनस में है, माइनस दस हज़ार रुपये। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनकी वेल्थ 25,000 होगी। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनकी वेल्थ 2,50,000 होगी या 5 लाख रुपए होगी, ऐसा मान लो। मतलब कितने परसेंट लोग सर, 50% लोग, बिल्कुल सही। इधर कितने परसेंट लोग, 50%। कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी वेल्थ 10 लाख से ज़्यादा होगी, मतलब क्या 20 लाख भी हो सकती है, यस, पर ऐसे लोग कम हो गए, ऐसे लोग कम हो गए। कुछ ऐसे भी हैं जिनकी वेल्थ 50 लाख होगी, ऐसे लोग और भी कम हो गए। वजह क्या, एवरेज कितना आया, 10 लाख। तो ये कितने परसेंट लोग हैं, ये 50% लोग हैं, यहाँ तक है। और फिर इधर ये बेटे ये ओपन रहता है इन्फिनिटी, और ये भी ओपन रहता है, ये माइनस ये प्लस। ये टेबल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ तक बात समझ में आती है? यस सर, यहाँ तक तो बात समझ में आती है। अब मैं आपको और एक चीज़ बता रहा हूँ, स्टैंडर्ड डेविएशन है रुपीज़ टू लाख। क्या आपको स्टैंडर्ड डेविएशन समझ में आता है? हाँ सर, हाँ। स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब ऑन एन एवरेज वेल्थ कितनी है, 10 लाख। पर ऐसा नहीं है कि कम नहीं हो सकता, ज़्यादा हो नहीं हो सकता। यस, कितने रुपए से, 2 लाख ज़्यादा भी हो सकता है, 2 लाख कम भी हो सकता है। It means 12 lakh भी हो सकता है, 12 लाख रुपए भी हो सकता है और 8 लाख भी हो सकता है। It means ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन, यहाँ आया, ये एक रेंज बन गई। यहाँ 2 लाख कम भी हो सकता है, तो मतलब कितना हो सकता है, 8 लाख भी हो सकता है, और 12 लाख भी हो सकता है। एग्री? हाँ सर, ओके सर, यहाँ तक ठीक है। अब मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ, कुछ पूछना चाहता हूँ। सर पूछिए। ऐसे कितने प्रतिशत लोग हैं, ऐसे कितने परसेंटेज लोग हैं जिसकी वेल्थ 10 लाख से ज़्यादा है? 50%। गुड। ऐसे कितने परसेंटेज लोग हैं जिनकी वेल्थ 10 लाख से कम है? 50%। गुड, मजा आया। अब क्वेश्चन, ऐसे कितने परसेंटेज लोग हैं जिनकी वेल्थ 15 लाख से ज्यादा है? ओहो, अब मैं 10 लाख से ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, अब मैं 12 लाख से भी ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, अब मैं कह रहा हूं ऐसे कितने प्रतिशत लोग हैं जिनकी वेल्थ 15 लाख से ज्यादा है। बोलो क्या 50% है? नहीं सर नहीं, 50% नहीं है। बताओ क्या 50 40% है? हाँ सर हो सकता है, 30% भी हो सकता है। It means कम ही हो गए। हाँ अभी तक मैं बोल रहा 10 लाख से ज्यादा 50%, 12 लाख से ज्यादा हमको नहीं मालूम कितने परसेंट, पर हम निकाल लेंगे। 15 लाख से ज्यादा और भी परसेंटेज कम हो जाएगा, 2 करोड़ से ज्यादा और भी परसेंटेज कम होते जाएगा। बस बात समझने की, या ये, ये परसेंटेज ही तो निकालना मुझे, बस this is probability. पर क्या होता है, इस टेबल को इस तरह से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, निकालने में दिक्कत होती है, इसको हमको जेड में कन्वर्ट करना होता है। अच्छा सर ये एक नई चीज लाए, हाँ बेटे मुझे जेड में कन्वर्ट करना होता है। सर जेड में कन्वर्ट करने का फॉर्मूला है क्या? हाँ, अगला पेज ले लूँ क्या, वो ज़्यादा अच्छा यहाँ समझाने के लिए होगा। ठीक है सर अगला पेज ले लेते। It means एक फॉर्मूला है जेड टेबल, और फॉर्मूला हुआ x minus mu divided by standard deviation. और फिर हम इसको क्या करते हैं, हम इसको जेड टेबल में ढूंढते हैं। सर ये है क्या, लॉजिक समझाओगे कि एक बार? हाँ ना बेटे समझा रहा हूँ ना, इंतजार तो कीजिए, लॉजिक भी समझा देंगे, मजा आ जाएगा बिल्कुल। सर ये है क्या, मैं आपसे आपसे कुछ पूछ रहा हूँ। अभी ये टेबल की बात करो, मैं आपसे कह रहा हूँ 12 लाख से, फिर से 12 लाख से ज्यादा वेल्थ होने, कितने प्रतिशत लोगों की वेल्थ 12 लाख से ज्यादा है, मतलब कुछ सेट करना पड़ता है, वो मैं आपको समझा दूंगा। अभी मैं क्या बोल रहा हूं, कितने प्रतिशत, तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगा एक्स, और ये क्या हो जाएगा एवरेज। अगर इसको, इसको मैं जेड में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूं 12 लाख को, तो चलो देखते हैं 12 लाख को कन्वर्ट करते हैं।
बारह लाख माइनस दस लाख डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है? दो लाख। तो आंसर कितना आ जाएगा? आंसर सर आ जाएगा वन, वन ही आएगा। यहाँ तक बात समझ में आई। और सर वन को कहाँ देखोगे बेटे? इसके लिए तो आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल देखना पड़ेगा। मैंने क्या किया, क्या डेविएशन है? यस। कितने रुपए, मैं कह रहा हूं कि कितने प्रतिशत लोगों की, दस लाख, दो लाख के लिए मैंने जेट की वैल्यू निकाला वन। अब कॉमन सेंस निकालो, ये क्यों मैंने बारह लाख लिया ये मैं ये भी समझा देता हूं। अब मैं आपसे बोल रहा हूं, मान लो अब वैल्यू आप निकालना सीखे, एक बार वैल्यू निकालना सीखा तो ये फॉर्मूले को भूल जाते, फॉर्मूले को भूल जाते। बारह लाख के लिए वैल्यू कितनी आई? वन। तो बताओ पंद्रह लाख के लिए वैल्यू कितनी आएगी? कॉमन सेंस है सर, पंद्रह लाख के लिए वैल्यू ऐसी आएगी ना सर। बारह लाख के लिए वैल्यू है जेट की वन, तो पंद्रह लाख के लिए कितनी आएगी? यूनिटरी मेथड से काम कर सकते हो, पंद्रह लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख, तो यहां कितना आ गया? वन पॉइंट टू फाइव। ठीक सर, ऐसे नहीं करते हैं बेटे। और दूसरा तरीका, यहां डेविएशन कितना है? दो लाख, दो लाख के लिए कितना है? वन, तो बताओ पांच लाख के लिए कितना। इसलिए ये वाला यूनिटरी, एक सेकंड थोड़ा सा मैं आपको इसको रफ कर रहा हूं, जेट की वैल्यू टोटल में निकालते, मुझ बताओ आपका स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है? सर स्टैंडर्ड डेविएशन है दो लाख, तो बताओ दो लाख के डेविएशन, दो लाख के डेविएशन के लिए वैल्यू कितनी आई है? वन। तो बताइए पांच लाख के डेविएशन के लिए वैल्यू कितनी आएगी? मैं कह रहा हूं पंद्रह लाख से, तो पांच लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, सॉरी ये आएगा टू पॉइंट फाइव। इस तरह से करते हैं सर। अगर हम कहते हो कि हम दस लाख से पंद्रह लाख नहीं, हमें सोलह लाख चाहिए, तो इधर कितना आ जाएगा? छह लाख, और यहां आंसर कितना जाएगा? थ्री। हालांकि हम इसको ऐसे नहीं करते, हम इसी फॉर्मूले में डाल के देखते हैं। पहले हम क्या करते थे, पंद्रह लाख ले लेते हो, तो पंद्रह लाख माइनस दस लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, तो पांच लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, टू पॉइंट फाइव। मेरी बात समझने की कोशिश करो, एक्चुअल में मैं क्या समझाना चाहता था, थोड़ा सा गड़बड़ हुआ। मैं ये समझाना चाहता था सर कि ये जेड बताता क्या है। जेड एक वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहा हूं कि इतना डेविएट होता है, इतना डेविएट होता है, तो उसके लिए जेड की वैल्यू क्या है। अल्टीमेटली जेड की वैल्यू हमें कहां देखना है, हमें देखना है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, वो मैं आपको समझा दूंगा। और हम ये कुछ छोड़ो, ये कोई यूनिटरी मेथड में नहीं जा रहा, हालांकि इससे भी क्वेश्चन हो सकता है यूनिटरी मेथड से, लेकिन दिक्कत है यूनिटरी मेथड में ये लो, मैं यूनिटरी मेथड में जा ही नहीं रहा हूँ, ये लो इसको भी हटा दिया। अब मैं आपसे कुछ पूछने जा रहा हूँ, मैं इसी फॉर्मूले को यूज करूंगा। भाई अल्टीमेटली मैं कितना भी यूनिटरी समझाऊं, करना तो यही फॉर्मूला है। तो चलो पहले हम क्या करेंगे, अब मैं आपसे कुछ क्या पूछने जा रहा हूँ, ध्यान से देखना मैं क्या पूछ रहा हूँ। तैयार हो? हाँ सर हम तैयार हैं। हम इस लाइन को कौन से वाले लाइन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, जेड। हालांकि इसको ड्रॉ नहीं करना होता, मैं बस ड्रॉ करके आपको बता रहा हूँ। ये लो जेड, और जेड में यहाँ क्या होता है, यहाँ होता है ज़ीरो, और इधर क्या होता है माइनस, और इधर क्या होता है प्लस। इसकी वैल्यू मीन को ज़ीरो ले लेते हैं, और फिर इधर फिफ्टी परसेंट, इधर फिफ्टी परसेंट। ठीक है सर, समझाओ समझाओ मैं आपसे क्या पूछ रहा हूँ। मैं जेड टेबल में इस वैल्यू को जेड में कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा। अब मैं आपसे पूछ क्या रहा हूं, सवाल सुनना ध्यान से। ये बताइए एवरेज वेल्थ कितनी है लोगों की, दस लाख। स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, दो लाख। तो आपसे एक क्वेश्चन है, ऐसे कितने प्रतिशत लोग आपके शहर में हैं जिसके पास पैसा पंद्रह लाख से ज़्यादा है? ऐसे कितने परसेंटेज लोग आपके शहर में हैं जिनकी वेल्थ पंद्रह लाख से ऊपर है? मतलब पंद्रह लाख कहाँ आएगा, इसी तरफ आएगा? बोलो हाँ हाँ। मान लो पंद्रह लाख यहाँ आ गया, तो मुझे इधर का एरिया चाहिए कि इधर का? मुझे एरिया फाइंड आउट करना होता है, और मुझे इधर का एरिया चाहिए, इधर का। तो इधर क्या कर देते थे, इधर हम सेट कर देते इस तरह से। टेबल के बाहर नहीं जाता है, ये चला गया, कर्व के बाहर नहीं जाएगा, ये हो गया। कर्व में क्यों होता है ये, कर्व ही क्यों होता है? क्योंकि इधर सबसे ज़्यादा होता है, इधर कम कम होते जाता है, इधर कम कम हो जाता है, परसेंटेज प्रोबेबिलिटी। मुझे ये वाला एरिया ढूंढना है, ऐसे मतलब मुझे ये देखना है कि यहां कितने प्रतिशत लोग हैं, बस यहां कितने प्रतिशत लोग हैं, फिफ्टी, तो यहां कितने हो गए, फिफ्टी की फिफ्टी से कम, फिफ्टी से कम, वो फिफ्टी से कम ढूंढने की कोशिश करूंगा। तो ठीक है सर ढूंढ लेते हैं, कैसे ढूंढेंगे इसको? सबसे पहले किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, पंद्रह लाख को मुझे जेड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्या ये जीरो से ज़्यादा है? यस। तो सर ठीक है कन्वर्ट करते हैं। मैं एक पूछ क्या रहा हूँ, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है, क्वेश्चन यहां लिख देता हूं, what is the Probability, what is the probability of wealth more than rupees 15 lakhs? तो सबसे पहले क्या कन्वर्ट करना पड़ेगा जेड में, कितना चाहिए मुझे 15 लाख माइनस एवरेज कितना है 10 लाख डिवाइडेड बाय, हाँ जी थोड़ा डिस्टरबेंस था तो चलो मैं फिर से पूछ रहा हूँ, क्या पूछ रहे थे सर? बेटे मैं ये पूछ रहा हूँ, अब सुनना ध्यान से, ऐसे कितने प्रतिशत लोग हैं जिनकी वेल्थ 15 लाख से ऊपर है? अच्छा दूसरे रंग में क्या प्रोबेबिलिटी है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि वेल्थ 15 लाख से ऊपर होगा? सर प्रोबेबिलिटी अच्छा लग रहा है, हाँ। What is the probability, what is the probability of wealth more than rupees 15 lakhs? तो सबसे हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें z की वैल्यू निकालना पड़ेगा। Z is equal to कितना x चाहिए हमको 15, x बार कितना है 10 लाख डिवाइडेड बाय 2, तो 5 लाख डिवाइडेड 2 नहीं 2 लाख यार, तो 5 लाख डिवाइडेड बाय 2 लाख, तो सर जी आ गए 2.5। ठीक, अब हमें क्या करना है, अब हमें एरिया देखना है। फिर से बोल रहा हूँ, अगर मैं देखता हूँ तो दो चीज़ें मेरे पास, ये वाला एरिया कौन सा है और ये वाला एरिया कौन सा है। अगर ऐसे घूमूं तो ये वाला राइट और ये वाला कौन सा हो गया लेफ्ट। तो मुझे राइट वाला देखना है कि लेफ्ट वाला? सर राइट वाला। खास बात है, जितना एरिया, अगर मैं इसकी बात करूँ सुनना ध्यान से, जितना एरिया राइट का होगा अगर इतना ही एरिया क्या लेफ्ट का होगा? यस। तो जो टेबल है ना, टेबल में क्या लिखा रहता है, एरिया ऑफ the left और राइट।
सर समझाओ बेटे, अगर ये चीज यहाँ वैल्यू, सुनना ध्यान से सर, टेबल दिखाओगे कि एक बार? चलो मैं पहले टेबल दिखाता हूँ आपको। मुझे क्या ढूंढना, 2.5, ये है टेबल, ये एक टेबल यूज होती है। क्या लिखा है बेटे, ये पढ़ना जरूरी है। अब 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 रीड करना सीखो। क्यों? इसमें कोई कैलकुलेटर यूज नहीं होने वाला, इसमें टेबल ही लगेगा और आपको इंफॉर्मेशन दिया रहेगा क्वेश्चन में, तो प्लीज इसको देखना सीखें। Area to the left or right, one tail. One tail का मतलब बेटे ये टेल है, ये अगर देखा जाए तो ये कौन सा टेल है, इधर से देखो राइट टेल और ये टेल। अच्छा सर ये पूंछ है इसकी, ओके सर बात समझ में आती है। चाहे आप इधर का लो चाहे आप इधर का, तो वो टेबल में वही एरिया बताया गया है। अच्छा ये वाली टेबल नहीं, ये वाली क्या लिखा, एरिया टू the left और राइट, और ये दिया है जेड की वैल्यू और उसके सामने दिया है प्रोबेबिलिटी। हमें क्या वैल्यू निकली थी हमारे लिए, हमारे लिए निकली थी वैल्यू 2.5। तो ढूंढो 2.5 कहाँ है, 2.5 कहाँ है, 2, ये है 2.5 और ये निकल गया 0.0062। अच्छा सर ये बात है, हाँ बिट्टे, इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब ये यहाँ की प्रोबेबिलिटी मिल गई, और प्रोबेबिलिटी क्या मिली, zero, sorry zero point zero zero six two, this is probability. It means अगर कोई मुझसे बोले कि बताओ कितने प्रतिशत लोगों की वेल्थ 15 लाख से ऊपर है, क्या क्या प्रोबेबिलिटी है, तो मैं कहूँगा 15 लाख से ऊपर वेल्थ होने की प्रोबेबिलिटी कितनी, मैंने कहा ना के बराबर point double zero six two. अच्छा सर, सर लेफ्ट और राइट ऐसा क्यों लिखा बेटे? अगर बाई चांस, बाई चांस ये जो वैल्यू आई है, ये वैल्यू कितनी आई 2.5, अगर आता minus two point five, minus two point five, अगर माइनस में आता तो बोलो मैं किधर का एरिया देखता, इधर का एरिया देखता, यहां कहीं ड्रॉ करता तो मुझे टेबल में वैल्यू तो देखना पड़ता, तो वैल्यू इतनी ही निकलती, 0.0062 वैल्यू यही निकलेगी। अच्छा ये बात, हाँ, क्योंकि इधर का एरिया बराबर होता है इधर का एरिया। यहां तक बात समझ में आई? तो प्रोबेबिलिटी कितनी, तो क्या प्रोबेबिलिटी निकल गई, इसको मैंने सॉल्व किया, value of 2.5 in normal distribution table is Zero point zero zero six two. It means there is point double zero six two probability, point double zero six two probability of wealth more than rupees 15 lakhs. ठीक, ओके सर, यहाँ तक बात समझ में आ रही है? हाँ, आपको पता है ये जो एरिया है, कभी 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 ये कौन कौन यहाँ आया कितना वैल्यू था जरा बताओगे सर? यहाँ वैल्यू आया था 2.5। अब यार आपको टेबल ठीक से देखना पड़ेगा। टेबल दो टाइप की होती है, 2.5 की वैल्यू तो टेबल, एक टेबल ऐसी होती है जो टेल एरिया बताता है, ये वाला 2.5। कुछ लोगों से बोलता हूँ 2.5 की वैल्यू बताओ तो वो बोले 2.5 की ये वाला एरिया बताता है। मेरी बात समझना, देखना पड़ेगा टेबल कौन सा है। एक टेबल ऐसा है जो सिर्फ टेल एरिया बताता, इधर का एरिया बताता, और मुझे इधर ही का तो चाहिए, thank God. लेकिन कुछ ऐसा है जो क्यूमुलेटिव वैल्यू बताता, यहां तक की वैल्यू बताता। फिर क्या करोगे, पूरे टेबल की वैल्यू कितनी है, इधर 50 इधर 50, तो पूरे टेबल की वैल्यू होती है 1। ठीक, पूरे टेबल की वैल्यू होती है 1। अगर मुझे टेबल ऐसी मिली जो 2.5 का क्यूमुलेटिव ये वाला एरिया बता रहा, इसकी वैल्यू बता रहा है, इसकी वैल्यू बता रहा सर, तो करोगे क्या सर? फिर क्या करेंगे हम, हम इसको ना ये वाले एरिया को 1 में से माइनस कर देंगे तो इधर का मिल जाएगा हमें, यही वाला एरिया तो चाहिए। हाँ बेटे हाँ सर, वो वाली टेबल दिखाओ, ये है टेबल, ये वाली टेबल है, और चेक करो कहीं लिखा होगा the second decimal is given in top row. बेटे ये है क्यूमुलेटिव टेबल। अब समझना मुझे क्या देखना है क्यूमुलेटिव टेबल में, मुझे देखना क्या निकला था 2.5, कहाँ है 2.5, ये है 2.5 मिल गया। पर 2.5 में यहाँ वैल्यू क्या दिखा रहा है चेक करो, zero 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 point nine nine three eight. ये कौन सा वाला एरिया दिखा रहा बेटे? इसकी मैं बात करूं तो ये जो एरिया दिख रहा है ना मुझको, ये ये वाला एरिया दिख रहा है, अच्छे से समझ रहा।
मुझे चाहिए ये वाला एरिया, जबकि वो इधर वाला एरिया दिखा रहा है। तो इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ यार point nine nine three eight, पर मुझे तो ये वाला चाहिए, तो क्या वन में से माइनस करना है, one minus point nine nine three eight. Check करते हैं कितना आएगा, one minus point nine nine three eight आ गया zero point zero zero six two. बात समझने की कोशिश कर रहे हो? हाँ सर, चाहे टेबल ये दे दे चाहे टेबल ये दे दे, अगर ये दे दे तो ये तो टेल एरिया वाली टेबल है, फिर तो हमें चाहिए वही वैल्यू। पर अगर टेबल ये वाली दे दे तो ये क्यूमुलेटिव टेबल है, तो फिर दिक्कत की बात है, क्योंकि स्टार्ट कहां से हुआ, जीरो मतलब पॉइंट फाइव से स्टार्ट हुआ, पॉइंट फाइव से, तो फिर तो आपको देखना पड़ेगा। पॉइंट फाइव का मतलब समझ, समझ, समझ में आ रहा मैं क्या बोल रहा हूं, ये यहां से स्टार्ट हुआ, अगर यहां से जीरो का वैल्यू पॉइंट फाइव है मतलब क्यूमुलेटिव टेबल हो गया। सर टेबल कौन सी देखना है और टेबल देखना कैसे, वो डिपेंड करता इस डायग्राम से, इस ग्राफ से ही हम डिसाइड कर पाएंगे कि हमें कौन सा एरिया कौन सा, तो टेबल वैसे देखेंगे। सर एक एग्जांपल और, चलो इसी से रिलेटेड हो जाए, ठीक है जी, ऐसा कर लेते हैं। फिर से और एक एग्जांपल ले रहा हूं, अब पूछ रहा हूं मैं कुछ और, मैं पूछ रहा हूं, फिर से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, What is the probability of wealth less than rupees सात लाख? तो अब मैं सर ड्रॉ कर लीजिए, यहाँ ड्रॉ कीजिए नए तब समझ में आएगा। ये लो भाई, ये मानते हो, यस, ये इस तरह से ड्रॉ होता है, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। ये एवरेज हो गया सर, कितना एवरेज है सर, दस लाख एवरेज है। और मुझे क्या चाहिए, वेल्थ लेस देन, मतलब ये चाहिए मुझे एरिया, ये है सर सात लाख, और मुझे सात लाख से ज़्यादा नहीं, मुझे सात लाख से कम चाहिए, मतलब ये वाला एरिया चाहिए सर, यस। तो फिर टेल एरिया चाहिए मुझे, मुझे क्यूमुलेटिव नहीं चाहिए, मुझे टेल एरिया चाहिए। तो सर करोगे क्या, ये क्या हो गया मेरा एक्स, तो इसको सबसे पहले मैं किस में कन्वर्ट करूंगा, जेड में, जेड।
और जेड में, और जेड का फॉर्मूला क्या है, x minus mu divided by standard deviation. अगर यहाँ आ जाओ, x कितना है, सात लाख माइनस दस लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, तो तीन लाख डिवाइडेड बाय दो लाख वन पॉइंट फाइव आएगा, वन पॉइंट फाइव, लेकिन ये माइनस में आया। अब सर माइनस में आया तो क्या करें बेटे, माइनस में आया तो क्या करें, तो माइनस में आया तो टेबल चेक करो। टेबल पहले मैं टेल एरिया ये वाली टेबल देख रहा हूँ, और चाहे लेफ्ट की बात करो क्योंकि लेफ्ट 1.5 की वैल्यू ढूंढना है भाई। टेबल के ये कर्व इधर दे दे 1.5, चाहे इधर दे दे 1.5, आंसर तो एक ही होगा क्योंकि दोनों साइड का 1.5 बराबर ही तो होगा। तो भले ही माइनस का साइन है, क्या फर्क पड़ता है। चेक करो 1.5, 1.5 ये है, ये निकल गया 0 पॉइंट, ये बेटे 0.0668, और इसको लिख देता हूं मैं 0.0668, 668 हो गया काम। और मैं अब यहां लिख सकता हूं probability of wealth less than rupees seven lakh is zero point zero six six eight. इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो ऐसे भी कर सकते हो, point zero six six eight into hundred कर लो, six point six eight percentage. मतलब कहना क्या चाहते हो, कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा सात लाख रुपए से कम है, सिक्स परसेंट लोगों के पास, सिक्स टू सेवन परसेंट लोगों के पास पैसा सात लाख रुपए से भी कम है भाई, छह प्रतिशत लोग बहुत कम। हाँ, पर अगर वो बोलो कि कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा दस लाख से कम है तो फिफ्टी परसेंट। अच्छा सर, सर एक क्वेश्चन पूछे क्या? हाँ जी पूछो। सर यहाँ क्यूमुलेटिव टेबल, यहाँ भी क्यूमुलेटिव टेबल नहीं आएगा, ये भी कौन सा एरिया है, वन टेन। सर अगर टेबल ये वाली दिया है, क्यूमुलेटिव दिया है, तो फिर क्या करेंगे? ये वाली दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं क्या ढूंढूंगा, 1.5, ये आ गया 1.5, दिख रहा है आपको 1.5? हाँ सर ये दिख रहा है 1.5। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको 1 में से माइनस। तो सर ये तो क्यूमुलेटिव हो गया ना, क्यूमुलेटिव नहीं बेटे, क्यूमुलेटिव मतलब उसमें ये भी कवर होगा और इसका भी कवर होगा, ये होता है क्यूमुलेटिव। ये तो वन टेल ही है, इधर से सेट कर रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि ये क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव मतलब ये 50% भी साथ में कवर हो जाए इसके अलावा।
सर ऐसा कोई क्वेश्चन करवाना जिसमें ये भी कवर हो जाए। क्वेश्चन, कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा, पैसा बना सकते, कुछ भी बना सकते, बनाने का कोई दिक्कत नहीं है। बारह लाख, बारह लाख, ग्यारह लाख से कम है। अच्छा सर, फिर से, कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा ग्यारह लाख से कम है? सर मतलब बोलो बोलो, हम करते हैं फिर से। मुझे क्या ढूंढना है? Probability of wealth less than rupees eleven lakh. अब बेटे अब दिमाग चलाना पड़ेगा आपको, तैयार हो दिमाग चलाने के लिए? हाँ सर कोशिश कर सकते हैं ना, करो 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 करो, यही तो है, कोशिश से ही तो हार नहीं होती। अभी ठीक है, ये लो जी कर्व, ये हो गया है म्यू, कितना है दस लाख, कितना है एक्स, कितना है सर यहाँ कहीं है, कितना है ग्यारह लाख। अब सोच के बताओ, दिमाग चलाओ, मेरा क्वेश्चन क्या है, कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा ग्यारह लाख से कम है? दिमाग चलाओ बेटे, जब दस लाख से कम है तो फिफ्टी परसेंट, तो ग्यारह लाख से कम तो वो जो दस लाख के ऊपर है वो भी तो थोड़ा बहुत कवर हो गया। इसका मतलब बोलो किस तरफ मैं ड्रॉ किस तरफ करूं, सेट किस तरफ करूं, इस तरफ कि इस तरफ। अगर मैं बोलता कितने प्रतिशत लोगों के पास पैसा ग्यारह लाख से ज्यादा है तो इस तरफ आता। मैं बोल रहा हूं कितने प्रतिशत लोग ग्यारह लाख से कम है, मतलब इस तरफ आएगा, कोई शक नहीं सर, कोई शक नहीं। इसका मतलब हमें जो है वो इस तरफ सेट करना पड़ेगा पूरा की पूरा। यहाँ इसको अब जेड में कन्वर्ट कर लेते हैं, अब तो मुश्किल नहीं है सर। बोलो एक्स कितना, ग्यारह लाख माइनस म्यू कितना, दस लाख डिवाइडेड बाय कितना, दो लाख, आंसर कितना आ गया पॉइंट फाइव। ठीक है, अब पॉइंट फाइव ढूंढूंगी तो अब सोच समझ के बेटे समझदार हो, क्या मुझे टेल एरिया देखना है कि पूरा बॉडी देखना है? पूरी बॉडी देखना कि टेल देखना है? बॉडी देखना है। अब टेबल देखो, अब जो भी टेबल देखे मैं तैयार हूं। काश मुझे ये वाली टेबल मिल जाए, टेंशन ही खत्म, जो वैल्यू वो लिख दूंगा। अगर ये वाली टेबल मिले वन टेल एरिया तो फिर मुझे वन से माइनस करके लिखना पड़ेगा।
चलो भगवान कोई टेबल बता दो। टेबल, ओहो ओहो, ये कौन सी टेबल है? क्योंकि जीरो से पॉइंट, ये क्यूमुलेटिव टेबल है, यही तो चाहिए इस बार। वाओ, और मुझे कौन क्या वैल्यू चाहिए? मुझे 0.5, और 0.5 के सामने देखो अच्छे से ये दिख रहा है सर 0.6915, लॉटरी लग गई। Zero point, zero point six nine one five. Sir भगवान ना करे ये टेबल ना देखकर ये टेबल दे देता तो क्या होता, तो भी दिक्कत नहीं, पता लग गया मुझे कौन सा टेल, टेल एरिया दे रखा, वन टेल। तो फिर मैं क्या करता, फिर मैं फटाफट से देखता 0.5 कहाँ है, 0.5 कहाँ है, 0.5, ये मिला 3085, ठीक फाइनल मिल गया 3085। पर क्वेश्चन में ये वाला एरिया तो पूछा नहीं, ये वाला एरिया चाहिए मुझे, तो, तो मुझे वो 3085 किसमें से माइनस करना पड़ता, 1 में से माइनस करना पड़ता 0.3085। तो 1 माइनस point three zero eight five answer आ गया, और आंसर क्या यही आएगा? हाँ भाई हाँ। आपको टेबल देखना सीखना पड़ेगा बस, क्योंकि इंस्टीट्यूट क्या करेगा, आपको घुमा सकता है, या तो क्यूमुलेटिव टेबल दिया रहेगा या तो आपको वन टेल टेबल दिया रहेगा। बस आपको दिमाग चलाना पड़ेगा कि यार पूछा क्या है, इधर का पूछा कि इधर का पूछा। अगर ये सिर्फ इधर का पूछता ही, मतलब 50% सिर्फ उधर का, तो वन टेल। तो चलो लिख दें, क्या निकाला आपने, कितने प्रतिशत लोगों की वेल्थ 11 लाख से कम है, 69%। Probability of wealth less than 11 lakh is 0.6915 या 69.15% बोल सकते हो। ठीक है सर, सुनो, समझ में तो आ गया काफ़ी कुछ। ये वेल्थ वेल्थ वाला एग्जाम्पल छोड़ो, अब बहुत हो गया सर, हम परेशान हो गए। अब सर जो एसएफएम में यूज होने वाला ऐसा एग्जाम्पल दीजिए ना। चलो आ जाते हैं, वही काम करते हैं। अब एसएफएम वाला एग्जाम्पल, अब वेल्थ की बात छोड़ देते हैं। एग्जाम्पल अब मैं आपको देता हूं एनपीवी, एवरेज एनपीवी। और एवरेज एनपीवी ले लो रुपीज़ टेन थाउजेंड। हमको ऐसा लग रहा है कि दस हज़ार एनपीवी आएगी।
और स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी एक हज़ार स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी, यहाँ तक ठीक है, ये भी हो गया, ये भी हो गया। सर मांग क्या रहा है, अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा, what is the probability of NPV more than rupees thirteen thousand. Thirteen thousand से ऊपर प्रोबेबिलिटी, थर्टीन थाउजेंड से ऊपर एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो अब हमें जेड टेबल का यूज करना है, ये कॉलम और इस तरह से, सॉरी, ये हमारा हो गया ड्रॉ और बीच वाला पोर्शन हो गया, ठीक है। और यहाँ बीच वाले पोर्शन में एवरेज दिख रहा होगा आपको, और एवरेज कितना दिख रहा है, average is equal to ten thousand. अब अच्छे से देखो कि मांग क्या रहा है, मांग रहा what is the probability NPV is more than thirteen thousand, मतलब थर्टीन थाउजेंड इधर कहीं आएगा, हाँ सर सही बोल रहे हैं, यहाँ आएगा thirteen thousand, agree, yes sir. और जो सेट करोगे आप वो किस तरफ करोगे सर, इस तरफ करेंगे। मतलब आपको क्या चाहिए, क्यूमुलेटिव चाहिए कि वन टेल वन टेल। अब इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, जेड में, मतलब ये कितना है आपका थर्टीन थाउजेंड एक्स। अब मुझे कौन सा टेबल चाहिए, जेड, ये ड्रॉ नहीं करना होता, ये तो मैं आपको समझा रहा हूँ। और मुझे ये वाली वैल्यू सेलेक्ट करना है जेड की, तो चलो जस्ट देखते हैं, Z is equal to X minus mu divided by standard deviation. X कितना है सर, तेरह हजार माइनस दस हजार डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड, तो आंसर क्या आएगा थ्री। मुझे थ्री वाली वैल्यू देखना है। अब चाहे टेबल कौन सी, अब मैं तैयार हो गया, अब मैं टेबल देखने को, भगवान जो भी टेबल दे दो अब मैं तैयार हूँ। मुझे इतना पता है, मुझे क्यूमुलेटिव वैल्यू नहीं चाहिए। अगर क्यूमुलेटिव वैल्यू दिया है तो फिर मैं वन साइड के लिए वन में से माइनस कर दूँगा। ओहो, मान लो ये टेबल दिया है और ये कौन सा है, क्यूमुलेटिव है, मुझे चाहिए नहीं तो मुझे वन से माइनस। देखो थ्री कितना दिख रहा है सर, ये दिख रहा है three point nine nine eight seven, point nine nine eight seven, पर मुझे क्यूमुलेटिव एरिया तो नहीं चाहिए, तो क्या मुझे वन में से माइनस करना पड़ेगा? यस। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये एरिया वन में से माइनस, One minus point nine nine eight seven is equal to one minus point nine nine eight seven, तो ये आ गया zero point zero zero one three, ये निकाल लिया मैंने। लेकिन किस्मत से हमको क्योंकि टेल एरिया चाहिए और टेल ही दिया रहता, मतलब अगर हमें वन टेल टेबल दिया रहता तो वाह लॉटरी लग गई। ये देखो ये दिया zero point zero zero one three, सीधा उठाकर लिख देता मैं। ठीक हो गया सर, हो गया। अब आ गया हमारे समझ में, यस। और फिर आंसर लिख देते probability of NPV more than rupees thirteen thousand is zero point zero zero one three. बस एक बार यूज समझ में आया तो फिर मैं यहाँ कुछ भी लिखूं, मैं यहाँ एवरेज रिटर्न भी लिख सकता हूँ, या स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ रिटर्न, फिर तो आप कर लोगे। फिर मैं बोलूँगा कि देखो एवरेज रिटर्न है मान लो बारह परसेंट, मैं कहता हूँ पंद्रह से ऊपर आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो फिर तो वो जेट को टेबल को यूज करके हम कर सकते हैं। ठीक है जी, थोड़ा सा मुश्किल है और इसके लिए ना आपको पहले का नॉलेज, कभी ये टेबल यूज किया होगा तो उसका नॉलेज पता नहीं आपको है कि नहीं है, पर मेरी पूरी कोशिश रही कि थोड़ा बहुत आपको वो टेबल समझा सकूँ, वो जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है। बस आपको देखना है, दो टाइप की टेबल दिया हो सकता है, क्यूमुलेटिव टेबल, और क्यूमुलेटिव टेबल के अलावा क्या दिया रह सकता है, वन टेल, टेल एरिया। तो आपको वो टेबल को कैसे यूज करना है आपको देखना पड़ेगा। ठीक है सर, तो ये था हमारा कौन सा पॉइंट नंबर सिक्स। अब किस पे आ जाते, अब आ जाते हैं हम पॉइंट नंबर सेवन पर। पॉइंट नंबर सेवन पे आ जाते हैं, टेबल की अब हमको ज़रूरत नहीं। सेवन, सेवन में मैं आपको समझाने वाला हूं सेंसेक्स एंड निफ्टी।
हाँ जी, क्या होता है सेंसेक्स, क्या होता है निफ्टी? सर टाइम पास मत कीजिए, हमको अच्छे से पता है दो टाइप के स्टॉक एक्सचेंज जो जनरली जो अच्छे खासे है, एक है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एक होता है national stock exchange. Bombay stock exchange में क्या चलता है? वहां चलता है सर सेंसेक्स, और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में क्या चलता है? निफ्टी। ये है क्या? हम परेशान हो जाते हैं, पब्लिक परेशान हो जाती है अगर ये न्यूज आती कि सेंसेक्स बढ़ गया या सेंसेक्स गिर गया। अगर सेंसेक्स डाउन हो रहा है या निफ्टी डाउन हो रहा है तो हम परेशान हो जाते हैं, इकोनॉमी डाउन हो गया है, हम ऐसा समझते हैं। ये है क्या? लेकिन एक बात है, इसका यूज है। एक्चुअल में सेंसेक्स क्या है, सुनना ध्यान से, सेंसेक्स की मैं बात करूंगा क्या होता फिर निफ्टी भी ऐसे ही कुछ है, पर पहले मैं बात कर लेता हूं सेंसेक्स, क्योंकि पहले तो स्टार्ट सेंसेक्स से हुआ। बात हुई 1990 की। सर ठीक है, ईयर आता है कि एग्जाम आता नहीं है, नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे में स्टार्ट हुआ, ये कुछ नहीं आएगा। तो स्टॉक एक्सचेंज में जो लिस्टेड कंपनी है, लिस्टेड, उसमें से अलग-अलग सेक्टर्स की कंपनी उठाई गई। फॉर एग्जाम्पल, मन से बोल रहा हूं, ये उस समय एक्सिस था कि नहीं था वो मैंने, एक्सिस बैंक ले लीजिए, और क्या ले लो, अंबुजा सीमेंट ले लीजिए, अलग सेक्टर, ये अलग है, ये अलग है। और किसकी बात करो, रिलायंस ले लीजिए, और कौन सा, बजाज ले लीजिए। इस तरह से अलग-अलग सेक्टर की कंपनी ली गई और टोटल मिलाकर कितनी कंपनी ली गई, 30 कंपनी लिया। ठीक है सर, अब 30 कंपनी के जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स हैं, नंबर ऑफ शेयर्स इसके हो सकता है इन्होंने जो इश्यू किया होगा, इसने 1 लाख शेयर इश्यू किया होगा ऑलरेडी मार्केट में, इसके 10,000 शेयर्स हो सकते हैं। मतलब जितने भी आउटस्टैंडिंग शेयर्स हैं उसको इन्होंने मल्टीप्लाई कर दिया मार्केट प्राइस, उस समय का जो भी मार्केट प्राइस है उससे, मार्केट प्राइस पर शेयर। अगर नंबर ऑफ शेयर्स को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है मार्केट प्राइस पर शेयर से, तो जो आंसर आता है, आंसर उसका नाम क्या होता है? उसका नाम होता है मार्केट कैप, मार्केट कैपिटलाइजेशन। ठीक, और इस तरह से अंबुजा सीमेंट का भी मार्केट कैप निकाला, रिलायंस का भी, इन सब का मार्केट कैप निकालकर ऐसे टोटल कर लिया। टोटल कितनी कंपनी का मार्केट कैप? 30 कंपनी। और ये मार्केट कैप आया, मन से बोल रहा हूं, दो हजार दो सौ करोड़ रुपए, सबका मिलाकर 200 करोड़ रुपए।
और फिर उस दिन कहा कि एक हम जैसे रोल नंबर होता ना, एक इंडेक्स सेट किया गया 100 पॉइंट्स, 100 पॉइंट्स इंडेक्स, ठीक है, एक बेस रखा गया, बेस, इसको बेस बोल दूं। अब सुनो कितना 100। आज, आज मतलब मैं 1990 में खड़ा हूं, 1990 में जब खड़ा हूं तो मैं ये बोल रहा हूं आज टोटल 30 कंपनी का मार्केट कैप कितना है, 200 करोड़, और 200 करोड़, और आज इंडेक्स कितना, 100 पॉइंट्स। इंडेक्स का नाम क्या है, सेंसेक्स, इसका नाम ले रख दिया गया, इसको बोला गया सेंसेक्स। कितना है, 100 पॉइंट्स। अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन हुआ क्या, बहुत सारी कंपनी, 30 कंपनी में से ज्यादातर कंपनी के शेयर का प्राइस बढ़ा। 30 में से 30 की 30 बढ़े जरूरी नहीं है, 30 में से ज्यादातर कंपनियों के शेयर का प्राइस बढ़ा। शेयर का प्राइस बढ़ने से क्या ये मार्केट कैप भी बढ़ा होगा? यस। तो क्या टोटल मार्केट कैप भी बढ़ गया? यस। और टोटल हो गया 230 करोड़, 230 करोड़। अगर 230 करोड़ हो गया, 230 करोड़, तो इंडेक्स 100 पॉइंट्स है कि ज्यादा हो जाएगा, ज्यादा यूनिटरी मेथड आता है, यस। और यूनिटरी मेथड से क्या किया है, यहां लिखा मार्केट कैप, ऐसा लिख लो, इंडेक्स कितना है, मार्केट कैप कितना हो गया, 230 हो गया। या फिर यूनिटरी मेथड करो ना यार, 100 पॉइंट्स है कितने पर बेस, सर 200 मार्केट, तो 230 पर कितना होगा, 230 पे निकाल लो, 100 डिवाइडेड बाय 200 इंटू 230, तो ये कितना हो गया, 115 पॉइंट्स हो गया। It means index भी बढ़ा, सेंसेक्स भी बढ़ा, और कितना हो गया, 115 पॉइंट्स। ठीक, सेंसेक्स बोले तो कितनी कंपनी में, ये कुछ है क्या, कोई फिजिकल, कोई शेयर वेयर कुछ नहीं है। सेंसेक्स मिला मतलब सेंसेक्स बढ़ेगा कब, जब अधिकतर कंपनी के शेयर का प्राइस बढ़ेगा कि कम होगा? सर बढ़ेगा, जितनी कंपनी इसमें है। और शेयर का प्राइस अगर अधिकतर कंपनी, सेंसेक्स बढ़ता है, सोच के देखो, अगर सेंसेक्स बढ़ता है इसका मतलब अधिकतर कंपनी के शेयर का प्राइस बढ़ा, बोलो हाँ हाँ। अगर अधिकतर कंपनी के शेयर का प्राइस बढ़ा, इसका मतलब है कि कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, कंपनी के शेयर होल्डर को फायदा है, कंपनी के एम्प्लॉयज को फायदा है, कंपनी जो काम कर रही है मटेरियल परचेस उन लोगों को फायदा है। It means कहीं ना कहीं इकोनॉमी जो है, क्योंकि सब लोगों को फायदा, तो इकोनॉमी भी बढ़ा कि नहीं बढ़ा, बढ़ा।
It means हम सेंसेक्स को देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि इकोनॉमिक बढ़ रहा है या इकोनॉमी हमारा गिर रहा है। अच्छा सर, कि फ्यूचर में मार्केट क्या है, बूम है कि रेसेशन है कि नॉर्मल है, सिर्फ कहां से पता लगाया जा सकता है? सेंसेक्स से। This is Sensex sir. और फिर मान लो 230 से 260 हो गया तो फिर क्या होगा? तो भी दिक्कत नहीं, 100 पॉइंट्स था बेस, कितने पे? 200 पे, तो 260 पे कितना? अच्छा सर, ये तो वो CII टाइप का कैपिटल गेन करते थे, कैपिटल गेन है, उसमें इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालते थे। हाँ सर, इंडेक्स कॉस्ट वही तो है ही, और कुछ नहीं है। बेस ले लीजिए और बेस के हिसाब से बात कीजिए, ठीक है। बस ऐसे जैसे सेंसेक्स है ऐसे निफ्टी भी है। निफ्टी में बस 50 कंपनी है, इसमें कितनी कंपनी है? 30 कंपनी। सर तो ये सेंसेक्स खरीद सकते हैं कि? सेंसेक्स खरीद नहीं सकते बेटे, सेंसेक्स क्या खरीदोगे, ये तो पॉइंट्स है। हाँ, पर इस पे शर्त लगा सकते, बैटिंग कर सकते हो। सर कैसी बैटिंग? मान लो आज सेंसेक्स कितना है, 115 पॉइंट्स, मान लो आज है 115 पॉइंट्स, और ये बढ़ते बढ़ते 1990 से चला है ये ऐसा, तो बोलो आज कौन सा ईयर है, 2020, तो सेंसेक्स कितना बढ़ा होगा? बहुत ज्यादा बढ़ गया, 44,000, तो सेंसेक्स बढ़ा है, ठीक है सर, ओके, ये बात हम लोगों को समझ में आ गई। अब क्वेश्चन ये है कि सेंसेक्स से ठीक है इकोनॉमी बढ़ता कम होता, आखिर को हम खरीद नहीं सकते, पर इस पर शर्त लगा सकते हैं। आज सेंसेक्स कितना है मान के 115 पॉइंट्स। मुझे ऐसा लग रहा है यार कि कोविड नाइन्टीन की वजह से, कोविड नाइन आने वाले महीने भर में, 1 मंथ में सेंसेक्स सारी कंपनी, क्योंकि सबकी सब लॉस में जा रही है, तो सारी कंपनी के प्राइस कम हो गए। अगर मार्केट प्राइस कम होगी तो क्या सेंसेक्स का वैल्यू भी, क्या मार्केट कैप, कैप कम हो जाएगा? यस। अगर मार्केट कैप कम हो जाएगा तो क्या सेंसेक्स का वैल्यू गिर जाएगा? हाँ। तो मैंने कहा चलो लगी शर्त, और मैंने शर्त लगा दिया कि सेंसेक्स गिरेगा, और गिर के देख लेना कितना हो जाएगा, ये 110 हो जाएगा। मेरा अनुमान है कि आज से एक महीने के अंदर सेंसेक्स आज जो कि 115 पॉइंट्स है वो 110 हो जाएगा। बोलो कितने का? बोले 5 रुपए, अगर गिरा तो मेरा 5 रुपए का फायदा होगा, और अगर वाकई बढ़ गया 120 हो गया तो मेरा लॉस हो जाएगा। This is batting. अच्छा सर, तो सेंसेक्स और निफ्टी में शर्त लगाई जाती है? हाँ बेटे, यही तो सिखाने वाला हूं मैं डेरिवेटिव में, बिल्कुल मजा आ जाएगा। ओहो ये बात है, हाँ इसको बोलते हैं stock index, stock index, Sensex stock index future. Sir शर्त लगा सकते, वैलिड है? हाँ भाई, आप डेरिवेटिव में आ जाओ, अब, अब अगली क्लास में बिल्कुल मजा आ जाएगा, जिसमें मैं यही सिखाऊंगा कि सेंसेक्स और निफ्टी में कैसे शर्त लगाया जा सकता है। और अधिकतर तो सेंसेक्स और निफ्टी में शर्त लगती है। कंपनी वंपनी बताओ, बोलो बेटे सेंसेक्स का मतलब इसमें कितनी कंपनी है? सर 30 कंपनी है। भले ही हम शेयर नहीं खरीद रहे, पर मालूम है ये जो बंडल बनाना, बंडल, ये 30 कंपनी का बंडल है।
और अगर हमने अनुमान लगा दिया, अनुमान रिलायंस का या अंबुजा सीमेंट में क्या होने वाला, अनुमान लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर सेंसेक्स में क्या होने वाला, इकोनॉमी में, ये शायद हम थोड़ा बहुत अनुमान लगा सकते हैं, जो भी हालात है बजट को देखते हुए, क्योंकि बजट का जो फर्क पड़ेगा वो एक कंपनी में पड़ेगा कि सब कंपनी, सब कंपनी, अधिकतर कंपनी। This is Sensex और निफ्टी। पहले क्या था, पहले टोटल मार्केट कैप लिया जाता था। टोटल मार्केट कैप का मतलब रिलायंस ने जितने भी शेयर्स इश्यू किया सब सब शेयर्स को मल्टीप्लाई करते थे मार्केट प्राइस से। पर दिक्कत क्या थी कि सारे शेयर्स, सारे शेयर्स फ्रीली ट्रेड नहीं होते हैं। मतलब सर, मतलब जो प्रमोटर साहब है, जैसे रिलायंस ने मान लो एक लाख शेयर इश्यू किया था, उसमें से मुकेश अंबानी ने तो बीस हजार शेयर्स अपने जेब में रख के, मन से बोल रहा हूँ, बीस हजार शेयर्स जेब में रखा है, बोले मुझे तो बेचने ही नहीं है भैया। तो मार्केट में जो फ्री फ्लोट है, फ्री, वो कितने शेयर्स बिक रहा है सर? अस्सी हजार शेयर्स, बीस हजार तो प्रमोटर ने होल्ड करके रखा है। ये डिटेल में पढ़ाऊंगा कहां, मर्जर में, मर्जर एंड एक्विजिशन पढ़ाऊंगा मैं, वहां बात करूंगा फ्री फ्लोट मार्केट कैप। तो सेंसेक्स और निफ्टी में ना मार्केट कैप टोटल एक लाख शेयर्स पे देखना ही नहीं है। बोले जो मुकेश अंबानी ने खरीद के रखे हैं उसको हटाओ, प्रमोटर होल्डिंग से हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है जो मार्केट में फ्रीली ट्रेड होते हैं, मतलब, मतलब किससे, अस्सी हजार शेयर्स से। तो मार्केट कैप जो निकाली जाती है वो टोटल मार्केट कैप कंसीडर नहीं करते सेंसेक्स कैलकुलेट करते वक्त, वो करते हैं free float market cap. Sir क्या होता है मर्जर में डिटेल में पढ़ेंगे। तो मैं यहां क्या सिखा रहा था, मैं आपको सिखा रहा था कि सेंसेक्स और निफ्टी क्या होता है, क्योंकि आएगा बीच में तो आइडिया तो होना चाहिए आपको। How to calculate index, that is Sensex और निफ्टी। Free float मार्केट कैपिटलाइजेशन बोलते हैं, divided by base market cap, जो 200-300 जो भी बेस लिया होगा, इनटू बेस इंडेक्स। फॉर्मूला आप समझ सकते हो, मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। ये वाला फॉर्मूला लिखा था मैं समझाते वक्त, बस ये फॉर्मूला थोड़ा सा डिस्कस। सर इस पे क्वेश्चन आता है क्या? क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है, बस आपको सेंसेक्स और निफ्टी थोड़ा सा आपको आइडिया देना था, that's it. ठीक है, ठीक है सर, बात खत्म। यस, और कितना पॉइंट बचा हुआ है? दो पॉइंट बचे हुए हैं। एक तो बीटा आपको समझाना, बीटा, और दूसरा डिस्कशन क्या करना है, डिस्कशन करना है करेंसी के विषय में थोड़ा बहुत। क्या अभी टाइम है हमारे पास? हाँ, ये दो पॉइंट अगर मैं यहाँ निपटा देता हूँ तो फिर एक ही क्लास बचेगी। हाँ सर कर दो ना सर, जितना भी टाइम लगे। Point number eight, concepts of beta. Beta क्या है? आ, बीटा क्या है सुनना। हम लोग क्या करते हैं, जैसे रिलायंस या फिर बड़ी-बड़ी कंपनी, वो ना आपस में बोले सेंसेक्स के साथ कंपैरिजन करते हैं। मतलब सर समझाओ समझाओ, वो क्या सोचते हैं यार, हमें अपना परफॉर्मेंस तो पता लगना चाहिए कि क्या स्थिति है। यह सेंसेक्स और यह रिलायंस, सिर्फ मैं ये परफॉर्मेंस चेक कर रहा हूँ। और पास्ट ईयर में देखा मैंने कि यार सेंसेक्स गिरा, नो डाउट ज्यादातर कंपनी का शेयर गिरेगा। हाँ सर, अगर सेंसेक्स गिरा दस परसेंट से तो रिलायंस का शेयर जो है ना वो बीस परसेंट से गिरा भाई। अच्छा सर, और सेंसेक्स बढ़ा दस परसेंट से तो रिलायंस का शेयर बीस परसेंट से बढ़ा। मतलब जितना सेंसेक्स में फ्लक्चुएशन होता है उससे ज्यादा रिलायंस में फ्लक्चुएशन होता है। यस, इसका मतलब जितना सेंसेक्स में अप डाउन होगा उससे डबल डबल किसमें अप डाउन होगा, रिलायंस में। मतलब सर रिलायंस तो टेंशन वाला रिस्क ज्यादा है। यस, ये भी फ्लक्चुएशन है सर। स्टैंडर्ड डेविएशन भी तो फ्लक्चुएशन था, हाँ, पर स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट के साथ रिलेशनशिप नहीं बताता था। स्टैंडर्ड डेविएशन बताता था रिलेशनशिप खुद से कि यार मेरा रिटर्न पास्ट में कितना डेविएट हुआ है। बात समझ में आ रही है? हालाँकि मैं बात करूँगा सिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक रिस्क, तो ये सब पोर्टफोलियो में पढ़ने को मिलेगा। अभी मैं बीटा का मतलब, बीटा का मतलब आप मार्केट से कंपैरिजन कर रहे हैं।
और सर और एक कंपनी है सर, कौन सी company? State Bank of India. Market 10% से बढ़ा तो स्टेट बैंक भी 10% से बढ़ा। सेंसेक्स मार्केट और सेंसेक्स एक ही बात है। अगर सेंसेक्स 10% से गिरा तो स्टेट बैंक, मतलब ये फ्लक्चुएशन किसके बराबर है? मार्केट के, मतलब ये मार्केट के बराबर हिलता है। यस, तो इसका बीटा कितना हुआ? 1। और जिसमें ज्यादा फ्लक्चुएशन था रिलायंस, उसका बीटा कितना था? 2। क्या फॉर्मूला बन सकता है? हाँ, बस एक बात बताओ, बीटा का मतलब रिलेशनशिप किसके साथ? मार्केट का स्टॉक के साथ। ठीक है सर। और अगर बीटा ज़्यादा है किसी कंपनी का, इसका मतलब वो बड़ा रिस्की है यार। अगर मार्केट खराब हुआ, सेंसेक्स गिरा ना, तो वो कंपनी में अगर पैसा लगाओगे तो आप बर्बाद ही हो जाओगे। बस ये चीज़ आपको थोड़ा बहुत बीटा आ गया तो ये पता तो ना होना चाहिए। बीटा का मीनिंग पूरा यही चलेगा। Beta is a relationship between market, जिसको मैं क्या बोलूँगा सेंसेक्स, या फिर क्या हो सकता है निफ्टी, विथ स्टॉक। अब बीटा ऑफ स्टॉक कैसे निकाला जाता है? Beta of stock is equal to change in stock divided by change in market. समझ रहे हो ना? मार्केट में 10% का चेंज तो स्टॉक में 20% का चेंज। यस। और एक बात लिखें, higher the beta means higher the risk. बस और कुछ नहीं समझाना। ये क्यों समझाया सर जी? इसलिए समझाया कहीं बीटा शब्द आ जाए तो डरना मत कि क्या है करके, कुछ नहीं, सिंपल है। बीटा रिलेशनशिप बताता है सेंसेक्स का किसके साथ? स्टॉक के साथ। कितना पॉइंट हो गया? 8, और आज की क्लास का 9 पॉइंट।
Currency basic. Sir currency की बात क्यों आई जबकि हमको फॉरेक्स पढ़ना है डिटेल में? बेटे एक आध क्वेश्चन डेरिवेटिव में है जिसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, और कंफ्यूज क्या होते हैं, बस दो एग्जांपल से मैं बात करूंगा। अगर मैं आपसे बोल रहा हूं dollar one is equal to rupees seventy है, तो बताओ dollar five thousand is equal to कितना आएगा? सर ये बच्चों वाला क्वेश्चन नहीं हो गया? हो गया ना भाई, तो बताओ ना फटाफट से। ठीक है सर बता देते हैं, रुपीस फाइव थाउजेंड इंटू सत्तर, यही है ना? यस, पाँच हज़ार इंटू सत्तर, तो आ गया sir rupees three lakh fifty thousand. कितना आसान था, लेकिन अब आसान नहीं होगा। अब दूसरा एग्जाम्पल, अब जरा जवाब देना मुझे। Rupees one is equal to dollar zero point zero two zero, तो dollar one thousand is equal to कितना रुपए? अगर आप कह रहे हो कि आप वन थाउजेंड इंटू ये करेंगे तो खेल खत्म हो जाएगा बेटे, खेल खत्म। इसका मतलब क्या कहना चाहता हूं सुनो ध्यान से। सर हम तो यूनिटरी मेथड से कर लेंगे, बेटे अभी करोगे फॉरेक्स में तो दिक्कत होगी। सिर्फ इंपॉर्टेंट है रेट किसका दिया, ध्यान से समझना है बेटे, ये पूरे फॉरेक्स में इंपॉर्टेंट है। रेट किसका दिया है, रेट किसका दिया है? डॉलर का, और करेंसी कौन सी? डॉलर। रेट जिसका दिया अगर वही करेंसी है तो मल्टीप्लाई कर दो। रेट किसका दिया है? रुपीस का, करेंसी कौन सी है? डॉलर, तो फिर क्या होगा? डिवाइड। It means answer क्या आएगा? Dollar thousand divided by zero point zero two zero, answer आ जाएगा रुपीज फिफ्टी थाउजेंड। सर ये क्यों यहाँ समझा है? क्योंकि फॉर डेरिवेटिव में ना यार एक क्वेश्चन है जिसमें ये कन्वर्जन वाला आ जाता है, वहां मैं समझाऊंगा, उससे अच्छा अभी समझा के रख देता। बात समझने की कोशिश करना, पूरे फॉरेक्स में एक शब्द में बार बार, पूरे फॉरेक्स की कितनी क्लास है? चालीस पैंतालीस क्लास, फोर्टी फाइव क्लासेस होगी कम से कम, और हमेशा एक ही बात बोलते रहूंगा, रेट किसका दिया, रेट किसका दिया, तो बस अगर रेट जिसका दिया है वही करेंसी दिया तो मल्टीप्लाई, रेट दिया है रुपीस का पर करेंसी कोई दूसरी है तो डिवाइड, मल्टीप्लाई और डिवाइड बच्चे नहीं कर पाते। सर हम यूनिटरी मेथड से करेंगे, अभी कर लो, फॉरेक्स में मिलना फिर।
बस बहुत हो गया, ये थोड़ा सा फास्ट फास्ट पढ़ा दिया क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी ज़रूरत आपको ज़्यादा नहीं है। अगर आज की क्लास में सबसे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट था तो वो था नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, बाकी सब टाइम पास था। कल की क्लास, अगली क्लास जो आप देखने वाले हो, this is most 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 important, please हाथ जोड़कर विनती है आपसे, वो क्लास देखोगे देखोगे, चाहे आप कितने भी एक्सपर्ट क्यों ना हो, ठीक है, क्योंकि उसमें मैं कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग करवाऊंगा, ठीक है जी। उसके बाद हम रेगुलर क्लास, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you so much.